हेलो स्टूडेंट्स हिंदी सेकंड है ये क्लास थर्ड की। लेसन फाइव हो गया था आपका। आज है लेसन सिक्स वचन। वचन। वचन किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या या गिनती का बोध कराता है। दिए गए चित्र को देखिए, गेंद, गेंदे, ये संख्या का बोध करा रहे हैं, वचन है ये। मछली, मछलियाँ। ऊपर दिए गए चित्रों में कुछ वस्तुओं की संख्या एक है तथा कुछ की एक से अधिक है। इस प्रकार शब्द का जो रूप उसका एक या एक से अधिक होना बताए वचन कहलाता है। यानी कि जिससे हमें एक या उसके अनेक होने का पता चलता है वो हमें क्या कहलाते हैं? वचन कहलाते हैं। वचन के दो प्रकार होते हैं, वचन एक वचन और बहुवचन। एक वचन एक वचन किसी वस्तु का एक होना बताता है, यानी कि जिससे हमें पता चलता है चीज एक है या एक से ज्यादा है, तो हमें एक वचन में क्या पता चलता है? वस्तु का एक होना, जैसे लड़का, बेटा, पुस्तक आदि। बहुवचन बहुवचन वस्तु का अनेक होने का बोध कराता है, जैसे लड़के, बेटे, पुस्तकें आदि। अपने से बड़ों के लिए तथा सम्मान देने के लिए बहुवचन का ही प्रयोग किया जाता है। जो हमसे बड़े होते हैं उनको सम्मान देने के लिए किस चीज का प्रयोग करते हैं? बहुवचन का। दादी जी अखबार, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। पिता की आज्ञा मानकर राम वन गए थे। तो ये क्या है आपके? एक वचन और ये बहुवचन। लड़का, लड़के, पुस्तक, पुस्तकें, पेंसिल, पेंसिलें, तोता, तोते, चिड़िया, चिड़िया, कुर्सी, कुर्सियां, घड़ी, घड़ियां, मछली, मछलियां, आंख, आंखें, पुड़िया, पुड़ियां, कुत्ता, कुत्ते, कथा, कथाएं, कमरा, कमरे। ऐसे ही ये है आपके। आइए करते हैं एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क्या वचन किसे कहते हैं? आंसर है आपका, जिन शब्दों से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। सेकंड, वचन के कितने भेद होते हैं? नंबर टू, वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन तथा बहुवचन। थर्ड, सम्मान या आदर प्रकट करने के लिए किस वचन का प्रयोग किया जाता है? तो क्या यूज करते हैं? बहुवचन का। ये होमवर्क है, नोटबुक पर नोट करना। नंबर टू, रिक्त स्थान भरिए। वचन बताता है संख्या। क्या बताता है? संख्या। वचन प्रकार के होते हैं दो। आदर देने के लिए का प्रयोग होता है बहुवचन का। कुछ वस्तुएं केवल में प्रयोग की जाती है दोनों रूपों में। इनको भी नोटबुक पर नोट कर लेना।
उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। गाय का बहुवचन है गायों, गाये, गाय, तो ये गाय। बेटा शब्द है एक वचन, बहुवचन कोई नहीं, बेटा क्या है? एक वचन। चिड़िया का बहुवचन है चिड़िया, चिड़िया, चिड़ियाएं, तो चिड़िया। ये है आपका अपने विद्यालय की ऐसी वस्तुओं के नाम लिखिए जो आप अपने घर पर भी देखते हैं तथा उनके बहुवचन लिखिए। तो क्या है? कुर्सी होती है स्कूल में, घर पे भी होती है, तो कुर्सी, कुर्सियां। मेज, मेजें। कमरा, कमरे। यहाँ पर आप खुद लिखना जो आपको लगता है कि स्कूल में भी होती है और घर पर भी होती है। यह आपका आज लेसन कंप्लीट हो गया। लेसन था आपका 6, वचन, क्वेश्चन आंसर, फिलअप, ये दोनों ही आपको नोट करने हैं। होमवर्क है ये आपका। Okay, thank you.